साथियों, JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। मैं Bahujan Dastak and constitution news से गौतम रत्ना और आज हमारे स्टूडियो में एक युवती पहुंची हैं आंध्र प्रदेश विशाखापट्टनम से, और उनके साथ जो बड़ी जघन्य और अमानवीय घटना हुई है आप जानेंगे उनसे और सुनकर के आप हैरान रह जाएंगे कि इस देश के अंदर इस तरह की घटनाओं पर कितनी ज्यादा मुसीबतें उठानी पड़ती हैं और लगभग 7 से 8 साल से उसमें वो न्याय पाने के लिए संघर्ष कर रही हैं। उनकी नाम आइडेंटिटी हम नहीं खोल सकते हैं सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की वजह से। मैडम नमस्कार आपको।
नमस्ते सर।
जो आपके साथ जो आपने ऑफ कैमरा हमें पूरी जो घटना बताई, कई साल से आप इसमें संघर्ष कर रहे हैं, बहुत सारे जगह आप पहुंचे भी हैं, लेकिन अभी भी आपको कहीं से भी न्याय नहीं मिल पा रहा है, जस्टिस डिलीवर नहीं हो रहा है।
जी। जी।
तो एक तो पहले आप इस पूरी घटना को हमारे दर्शकों को बताएं, लोगों के बीच में ये घटना जाए, ताकि हम उम्मीद करते हैं और ये BAHUJAN समाज से हैं जो युवती हैं, BAHUJAN समाज के लोग, ताकि आपके साथ इसमें न्याय दिलाने के लिए खड़े हों।
जी सर। जी।
तो क्या मैडम, क्या घटना हुई आपके साथ ये?
सर बेसिकली मैं छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती हूँ, रायगढ़ सिटी है छोटा सा, और वहाँ से मैं आजीविका के लिए आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम शहर में पहुँची 2012 में। और 2012 में मैंने नौकरी करी और उस कंपनी का नाम है ब्रांडिक्स। ब्रांडिक्स में एक डिपार्टमेंट है शोर टू शोर, जहाँ पे मैं 2012 से काम करती रही। और वहाँ पे मेरी position senior HR and admin की थी। लेकिन वहाँ पे जो जनरल मैनेजर था जिसका नाम दिलीप पिंटो है, जो कि श्रीलंका से आते हैं, तो उसकी नीयत तो 2012 से ही ख़राब थी। 2012 से ही वो गलत तरीके से मुझसे बात करने की कोशिश करते या फिर मुझे गलत तरीके से मैसेज करने की कोशिश करते। तो मुझे ऐसा लगता, जब मुझे लगता कि उनकी जो नीयत है वो ख़राब है, तो मुझे कभी-कभी मैं उनसे पूछती भी कि सर आप ऐसा क्यों करते हैं, तो वो मुझे ये कहते कि मैं तुम्हें अपनी बेटी मानता हूँ और इसीलिए मुझे लगता है कि मुझे तुम्हारा ख्याल करना चाहिए, क्योंकि तुम यहाँ की हो नहीं। तो मैं भी सोचती कि शायद बाप की तरह वो मुझे ट्रीट करते हैं। बट धीरे धीरे उसकी जो मतलब इंटेंशन थी वो ख़राब होने लगी और वो बहुत बुरी तरीके से मुझे टॉर्चर करते, चाहे मैं ड्यूटी में रहूं, चाहे मैं घर में रहूं, चाहे मैं अपने घर में रहूं, वो हर जगह पे मुझे मेंटल टॉर्चर करते। और जब मुझे लगा कि उस इंसान की नीयत जैसे गंदी होती है वैसा हो चुका है, तो मैंने कोशिश करा कि मैं रिज़ाइन कर दूं। तो मैंने कम से कम 4 से 5 बार रिज़ाइन करने की कोशिश करी, लेकिन वो मुझे माफ़ी मांग करके मेरी रेजिग्नेशन लेटर को कैंसिल कर देते थे। तो मुझे लगता था कि मेरे माँ-बाप भी बहुत गरीब और मैं तो हूँ ही ट्राइबल एरिया की, तो मुझे लगता कि शायद वो अब ऐसा कभी करेंगे नहीं, और ये सोच करके मैं माँ-बाप का सोच करके दोबारा रिजॉइन होती थी। और जब जब जॉइन होती थी तो दोबारा से वैसा ही हरकतें शुरू हो जाती थी उसकी। तो जब उसकी हरकतें शुरू हो जाती थी तो मैं ऑफ़िस के अंदर ही, जब वो अपनी गलत डिमांड रखते थे, इलीगल डिमांड्स रखते थे, तो मैं ऑफ़िस के अंदर ही उनको बोलना शुरू करी कि आप मेरे साथ ऐसा मत करिए सर, क्योंकि मेरी तो मजबूरी है नौकरी करना, इसीलिए मैं कर रही हूँ, लेकिन आप मेरे साथ ऐसा ज़बरदस्ती नहीं कर सकते किसी चीज़ के लिए। तो उसने 2012 से लेकर के 2018 तक गलत इंटेंशन से ही वो मेरे से बात करते और मतलब मेरे सामने आने की कोशिश करते उनकी हरकतों की वजह से। और 2018 जब उनको पता चल गया कि मैं उनके ट्रैप में नहीं आने वाली हूँ, उनके झांसे में नहीं फंसने वाली हूँ, तो उन्होंने ना मुझे उन्होंने प्री प्लान किया। उन्होंने मतलब एक प्लान करा कि सिटी से बाहर कहीं पर एचआर का कोई सेमिनार रखते हैं, कोई लाइक मीटिंग्स रखते हैं।
जी।
ये सोच करके उन्होंने मुझे एक दिन, सैटरडे का दिन था, और उन्होंने अपने कैबिन में बुलाया और मुझे बोला कि हमारा एक बहुत बड़ा मीटिंग है जो सैटरडे और संडे दोनों को है, तो तुम्हें वहाँ पे आना पड़ेगा। तो मैंने कहा कि सर सिटी के अंडर अगर कोई मीटिंग हो तो मैं आ सकती हूँ, लेकिन शहर के बाहर मैं अलाउड नहीं करती सर अपने आप को, मैं नहीं जा सकती, कंफर्टेबल नहीं हूँ।
कंफर्टेबल नहीं थे
तो उन्होंने मुझे ये भी कहा कि तुम ही नहीं आ रही हो, ब्रांडिक्स के अंदर जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनके सारे के सारे एम्प्लॉयज़ जो हायर पोजीशन में हैं, एचआर में हैं, वो सब आ रहे हैं, तो तुमको आना पड़ेगा।
होंगे,
तो मैंने फिर भी मना किया सर कि मैं नहीं आ पाऊँगी। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारे पास देखो, तुम्हें हम अच्छा पोजीशन दे रहे हैं और अच्छी पोजीशन में तुम ही हो।
लालच दिया।
नहीं, लालच भी नहीं सर, उसे लालच नहीं बोल सकते। उन्होंने मुझे उन्हें लगा कि वो मेरे ऊपर एहसान किए हैं कि मैं सीनियर एचआर एडमिन हूँ, तो उन्होंने उस बेस पे उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारी इतनी अच्छी प्रमोशन होती है, अच्छा तुम्हें तुम्हारी नौकरी है, जबकि मैं उनके हिसाब से मैं उस कास्ट की नहीं हूँ कि मैं अच्छी पोजीशन को अचीव कर सकूँ।
किस समाज से बिलोंग करते हैं?
मैं दलित हूँ सर, मैं शेड्यूल कास्ट की हूँ।
शेड्यूल कास्ट हैं।
तो वो ये मुझे बोलते कि ब्रांडिक्स में ऊंचे कास्ट वाले ही काम कर सकते हैं, तुम्हारी कास्ट उतनी अच्छी है नहीं, फिर भी हम तुम्हें इतनी अच्छी पोजीशन दिए हैं, तो तुम्हें कम से कम कंपनी का जो रूल रेगुलेशंस है उन्हें फॉलो करना पड़ेगा।
ओके।
तो मैं ना उनकी बातों को सुनी नहीं और मैं बाहर आ गई। और सैटरडे हमारा हाफ डे होता था, तो मैं बाहर निकलते वक्त उसका जो ड्राइवर था जिसका नाम शिवा था, मैंने उस ड्राइवर को कहा कि शिवा, तुम ना जिस गाड़ी में वो कहीं भी आना जाना करते हैं या फिर जिस गाड़ी में हमें लेकर के वो जाना चाहते हैं उसे पंचर कर दो।
तो उसने पंचर कर दिया, सेम टाइम मेरे आंख के सामने उसने पंचर किया।
आपने बचने के लिए ये कदम उठाने की कोशिश की कि आपका मिसयूज से बच जाऊं, किसी तरह से छुट्टी मिल जाए आपको।
हाँ, मैंने हाँ जी हाँ, क्योंकि मुझे कहीं ना, हाँ, और मतलब मुझे ये नहीं पता था कि वहाँ पे मेरे साथ गलत होगा, लेकिन मैं कोई सेमिनार भी दूसरी सिटी में नहीं करना चाह रही थी सर।
जी,
मैंने उनको ये भी बोला था आपको कुछ भी करना है तो प्रमाइसेस के अंदर करो या फिर सिटी के अंदर करो, मैं वो राजमंड्री या फिर कहीं और नहीं जाना चाह रही थी।
डेली अप डाउन कर सकती थी, सिटी में रहता तो।
हाँ हाँ, तो एक्चुअली वो वन डे का मीटिंग था सर, वन डे और 2 डे का सेमिनार्स होते हैं, वो मीटिंग था। तो मैंने मना किया, तो जब वो माने नहीं तो मैं बाहर आकर के मैंने सोचा कि शायद ऐसा करूं तो शायद मेरे साथ कुछ अच्छा हो सकता है। मैंने ड्राइवर को कहा कि प्लीज़ आप पंचर कर दो क्योंकि मैं नहीं जाना चाहती कहीं, और उस ड्राइवर ने वैसा ही किया जैसा मैंने उसको बोला था। फिर वापस से मैंने अपने जो एम्प्लॉय वाली बस होती है उसमें घर आ गई, और घर आने के बाद में मैं अपने जो डेली रूटीन वाले काम है उसमें बिज़ी हो गई। तो थोड़ी देर के बाद में रात को 7:30-8 बजे के बाद मुझे उनका कॉल आया, दिलीप पिंटो का, जो जनरल मैनेजर था, कि उन्होंने कहा कि तुम्हारे घर के नीचे ड्राइवर कार लेकर के खड़ा है। तो मैंने कहा कि सर कार तो ख़राब हो चुकी थी, मैंने ऐसा सुना। तो बोले नहीं, नया कार आ गया है, नया कार में तुमको आना पड़ेगा। तो मैंने वो शायद 7:30 बजे से आए हुए थे, लेकिन मैंने ना ना करते हुए 8:30-9 बजा दिए सर। मैं बोली मैं नहीं आ पाऊँगी, नहीं आ पाऊँगी। मैंने उस ड्राइवर को भी कॉल किया, मैंने ड्राइवर को भी बोला शिवा मुझे जाने का बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, पता नहीं मुझे ऐसा तो लग रहा है कि मुझे नहीं जाना चाहिए, तो प्लीज़ आप वापस चले जाओ। तो वो शिवा ड्राइवर मुझे ये बोला कि मैडम आप आए या ना आए, मैं जब तक सर मुझे नहीं बोलेंगे आने के लिए वापस, हाँ, तो मैं तब तक इंतज़ार करूँगा।
हाँ, अपनी ड्यूटी मुझे करना पड़ेगा
तो वो बेचारा इंतज़ार करता रहा। खैर मुझे उसे बेचारा भी नहीं बोलना चाहिए क्योंकि उसने भी गलत बयान दिए सर कोर्ट में।
बाद में।
हाँ, तो फाइनली मुझे टॉर्चर के ऊपर टॉर्चर कॉल्स आए सर। बोले कि इतने टाइम से ड्राइवर रुका हुआ है तुम्हारे घर के नीचे और तुम आ नहीं रही हो, ये कैसा है, वहाँ लोग निकल चुके हैं, जो लोग मीटिंग या फिर सेमिनार्स के लिए जा रहे हैं वो ऑलरेडी निकल चुके हैं, और तुम ही लेट कर रही हो, तुम्हारी वजह से हम लेट हो रहे हैं। और मुझे कॉल के ऊपर कॉल्स आए, तो मैं भी सोची, और ये भी मुझे ये भी बोला गया कि अगर तुम इस मीटिंग में नहीं आओगी तो मैं I can use my pen, उन्होंने ये मुझे बोला सर।
ओके, टर्मिनेट कर दूंगा,
एक्चुअली ये हाँ, उनका एक डायलॉग्स होते थे कि आप उनके इलीगल डिमांड्स को अगर ना मानो या फिर कंप्लीटली उसे डिनाई करो, तो वो हाँ, तो वो यही एक वर्ड यूज करते थे कि I can use my pen.
कंप्रोमाइज नहीं कर,
तो मैं ना हाँ, हाँ जी, हाँ जी।
मीन सीधा सीधा है कि भाई टर्मिनेट कर देंगे।
एंड then मैं गई सर, और फिर वहाँ पहुँचते पहुँचते 11 बज गया राजमंड्री।
उस जगह पे जो सिटी में गए थे वहाँ पे पहुँचते पहुँचते 11 बज गया और उस होटल में भी पहुँचे जहाँ पे उन्होंने रूम बुक करी थी या पता नहीं क्या किया था।
जिस सिटी में जाना था।
और उस होटल में जब हम पहुँचे तो जो रिसेप्शनिस्ट होते हैं उन्होंने उनका आधार कार्ड कुछ भी मांगा तो उन्होंने वो प्रोवाइड किया, लेकिन वो रिसेप्शनिस्ट ने मुझे बोला कि आपका भी चाहिए। मैंने कहा कि मैं कंपनी के थ्रू आई हूँ तो मैं अपना क्यों दूँ, वो तो कंपनी ने ऑलरेडी बुक किया होगा, मैं अपना आधार कार्ड नहीं दे सकती क्योंकि ये कंपनी हमें बुलाई है मीटिंग और सेमिनार्स के लिए, तो मैं अपना I card नहीं दे सकती।
हम्म
तो कुछ भी उसने मैनेज करके वो शिवा ड्राइवर का कुछ आधार कार्ड वगैरह ले करके मैनेज करा और एक रूम बुक करी उसने। और उसने रूम बुक किया और बज गए थे 11:30 सर। और फिर वो ऊपर आया और मैंने उसको बोला कि सर आपका रूम किधर है, मुझे तो पता नहीं आपका किधर रूम है और बाकी लोग किधर हैं जो हमारे साथ इस मीटिंग सेमिनार में आने वाले थे ब्रांडिक से।
हम्म।
तो वो बोले कि अब कोई तुम्हारा इंतज़ार नहीं कर सकता, सब सो गए हैं, कल संडे है, तुम मॉर्निंग में उनसे मिल लेना। तो मुझे भी लगा ठीक ही बोल रहे हैं क्योंकि सच में लेट हो गया था सर। एंड then वो मैं उनको बोला ठीक है लेकिन आप अपना रूम अलग ले लीजिए सर, क्योंकि ये तो सिंगल रूम आपने बुक किया है। तो वो मुझे ये बोले कि मैं इस रूम पे सिर्फ फ्रेश होऊंगा और फिर मैं दूसरे रूम देख लूँगा।
चला जाओ,
हाँ, क्योंकि रिसेप्शनिस्ट ने बोला था कि सिर्फ एक ही रूम अवेलेबल है, तो इसीलिए मैं जैसा फ्रेश हो जाता हूँ वैसे चला जाता हूँ। तो मैंने उनको परमिशन दे दिया। तब तक मैं बैठी रही, एक चेयर था वहाँ पे, वो फ्रेश हुए, कम से कम उनको घंटे 2 घंटे लगे फ्रेश अप होने में, पता नहीं वो बाथरूम में क्या कर रहे थे। जब वो बाहर आए तो पता चला कि उन्होंने पूरी ड्रिंक करी हुई है सर, उन्होंने ड्रिंक की हुई है। और तब बज गया था रात के 12 से 1 बज रहा था सर। उन्होंने ड्रिंक करी हुई थी और जा कर के वो दरवाज़ा मेन जो डोर होता है वो बंद किए और उन्होंने मुझे थ्रेटन करना शुरू किया। उन्होंने मुझे कहा कि 2012 से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं वो बोलूँ, जो बोलूँ वो तुम सुनो, हाँ, या जो बोलूँ वो करो।
करो जी।
मैं 2012 से कोशिश कर रहा हूँ लेकिन तुम मान नहीं रही हो, तो मुझे ये रास्ता अपनाना पड़ा तुम्हें अब मतलब मेरे तरफ लाने के लिए।
हम्म।
तो मैं तब भी नहीं समझ पा रही थी एक्चुअली वो बोल क्या रहे थे, क्योंकि मुझे लगा शायद पिए हुए हैं तो शायद कुछ भी बोल रहे हैं। फिर मैंने तब भी मुझे यकीन नहीं हो रहा है सर कि वो बोल क्या रहे हैं।
इस पीरियड में आपने कुछ दरवाजा खोलने की कोशिश क्यों नहीं की, वहां से भागने की कोशिश क्यों नहीं की?
सर क्योंकि मुझे तो लगा कि वो चले जाएंगे, मुझे पता ही नहीं था कि उनका कोई प्री प्लान कुछ गेम चल रहा है अंदर। वो बाथरूम से बाहर आए और उन्होंने पी रखा था बहुत ज़्यादा, वो मेन गेट पर गए और उन्होंने दरवाज़ा बंद किया और उन्होंने मुझे पहले तो वार्निंग किया, उन्होंने मुझे वार्न किया कि ये जगह नई है तुम्हारे लिए भी और मेरे लिए भी, लेकिन मेरे पास पैसे हैं, मैं पॉलिटिक्स को जानता हूँ और सच में बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स इन्फ्लुएंस्ड है सर, वो बहुत पॉलिटिशियंस को जानते हैं और पुलिस डिपार्टमेंट को भी मैं खरीद सकता हूँ, पॉलिटिशियंस को जानता हूँ, मनी इन्फ्लुएंस्ड है बहुत ज़्यादा। तो उसने मुझे ये कहा कि ये जगह बहुत नई है तुम्हारे लिए और अगर जैसे मैं बोलता हूँ अगर तुम वैसा नहीं करोगी तो मैं तुम्हें गलत तरीके से फंसा सकता हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ तुम्हारे साथ, मैं चाहूँ तो तुम्हें मार करके श्रीलंका भी जा सकता हूँ, तुम सिर्फ मरोगी और तुम्हारे साथ कुछ नहीं होगा और ना हमारे साथ कुछ हो सकता है, तो बेहतर है।
तो इसके बावजूद जो उनकी डिमांड्स में आपने डर के उनके साथ कंप्रोमाइज किया या जबरदस्ती की, ये बताइए।
नहीं सर, ये ज़बरदस्ती हुआ है, ये 100% ज़बरदस्ती हुआ, मैंने उनके साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। उन्होंने ज़बरदस्ती मुझे खींचा, नोचा, मुझे थप्पड़ मारे और फिर उन्होंने मेरे साथ गलत किया सर।
उसके बाद आपने क्या किया?
उसके बाद मैंने बोला कि मैं पुलिस कंप्लेन करूँगी आपके लिए, तो उसने मुझे फिर से बोला कि अगर तुम पुलिस कंप्लेन करोगी तो मैं वो तो तुम्हारा कोई सुनने वाला है भी नहीं, पुलिस कंप्लेन, और मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ, तुम अपनी इज्जत से भी जाओगी, तुम नौकरी से भी जाओगी और तुम किसी कहीं की भी नहीं रहोगी, तो मैं जैसा बोलता जा रहा हूँ तुम वैसे करते जाओ। तो सर देखिए, नौकरी चली जाए प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लगा था कि मेरी इज्जत भी जाएगी एंड मेरे माँ-बाप जो मेरे लिए जो जी रहे थे उनके पास भी कुछ सहारा नहीं रहेगा।
जी।
तो मैंने ना सोचा कि क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आया सर। एंड फाइनली मुझे होश ही नहीं था, जो जिस तरीके से उसने गलत काम किए मुझे होश ही नहीं था।
उस सिचुएशन में कोई भी इंसान उस परिस्थिति में चला जाता है,
हाँ हाँ, बिल्कुल भी होश नहीं था। और क्या कहते हैं, सुबह मुझे पता चला कि उस इंसान ने फोटोज़ भी निकाले हैं, वीडियोज़ भी निकाले हैं, क्लिप्स निकाले हैं, कंटिन्यूअसली कुछ ऐसा किया नहीं, उन्होंने क्लिप्स निकाले हैं। और उसने मुझे ये भी कहा कि अगर तुम मेरे नाम पे अगर कुछ करना चाहती हो तो मैं ये वायरल कर दूंगा।
लाइक that जबरदस्ती जो आपके साथ उसने लाइक that rape किया, और वो रेप के टाइम में इसका मतलब है कि उसने वीडियो एंड पिक्स भी शूट किए कर लिए।
जी हाँ, यस सर। हाँ हाँ जी जी सर।
उसके फिर तो आपको वो ब्लैकमेल करने के लिए कोशिश किया होगा।
ब्लैकमेल मतलब उसके इलीगल डिमांड से होते थे सर, यही उसका मतलब उसे कुछ नहीं चाहिए लोगों से, बस एक चीज चाहिए लेडीज से, चाहे वो कोई भी हो, चाहे उसके कंपनी में काम करने वाली स्वीपर भी क्यों ना हो, उसे उसे बस एक चीज चाहिए औरतों से, चाहे वो प्यार से मिले या फिर किसी और तरीके से।
दबंगई या जबरदस्ती से मिले,
हाँ, चाहे वो कोई भी पोजीशन की हो, उसे वो चाहे वो लड़की हो, छोटी बच्ची हो, चाहे चाहे औरत हो, चाहे एजेड।
मतलब किसी इसका मतलब किसी और के भी आपको पता लगा है कि उस कंपनी में किसी और के साथ भी ऐसा हुआ है?
हाँ जी हाँ, हर किसी के साथ सर, हर किसी के साथ उसकी नजरें खराब रहती थी।
उन्होंने किसी ने आवाज उठाई?
नहीं सर, कोई नहीं उठा पाते, क्योंकि एक ने तो मुझे ही डिपार्टमेंट में आकर के बोली कि मैडम हमारे साथ ये होता है। तो मैं जा कर के उनको बोली कि देखिए अगर आप लड़कियों के साथ ऐसा करना बंद नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। तो एक पॉश होता है सर, इंटरनल कमेटी में एक पॉश नाम का एक वो होता है, सभा होती है।
जी,
तो वो बोले कि उसे तो मैं ही खुद हैंडल करता हूँ, तुम लोग क्या कर पाओगे। और जिस लड़की ने मेरे साथ सामने आकर के जो अपना निवेदन करी थी कि ये मुझे ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते हैं, तो उसे ओवरनाइट निकाल दिया गया, क्योंकि उसने अपनी तकलीफ मुझे बताई थी।
ओके।
तो
उसके बाद आपने इसके खिलाफ क्या एक्शन लिया जस्टिस के लिए?
जब सर जस्टिस के लिए तो मुझे तो पता ही नहीं था सर कि मतलब मैं क्या करूं, मैं मर जाऊं क्या। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि जीने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अब तो वो आपको टॉर्चर कर करके आपको ऐसे भी मार डालेगा। अब तो वो जो चाहे वो कर सकता है, क्योंकि उसके पास वो हथियार है जिससे वो बच सकता है।
जो वीडियोस और फोटोज शूट कर लिए
जी हाँ। तो फाइनली उसने वापस से टॉर्चर करना शुरू किया, वापस से वो मुझे थ्रेट कॉल करता, थ्रेटन कॉल्स उसके रात में भी आते, जैसे मैं घर आती, ऑफिस से घर आती, वैसे ही उसके कॉल शुरू हो जाते। वो ज़बरदस्ती अपने घर बुलाता कि मेरे घर आओ लंच खाने के लिए, या फिर बनाने के लिए, या फिर घर साफ करने के लिए। मतलब उसने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। और फिर उसके बाद में जब उसकी टॉर्चर बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो मैंने उनको ये कहा कि सर मैं आपके नाम पे इंटरनल कमेटी में कंप्लेन करने जा रही हूँ, या तो आप सुधर जाइए या फिर आप रेडी रहिए इंक्वायरी के लिए। तो वो मुझे बोले कि वो फिर से टॉर्चर किए और थ्रेटनिंग दिए कि जाओ जहाँ पे भी जाना है जाओ, लेकिन वहाँ सब जगह पे तुम्हें मेरे ही लोग मिलेंगे जो मुझे बचा लेंगे। तो ये सब सोचते हुए भी मैंने लेटर लिखा सर, लेकिन मुझे पता था क्योंकि सच में वो हैंडल कर सकता है किसी के साथ भी।
वहां से कंपनी से आपको कुछ भी उसका असर नहीं हुआ कुछ उसके खिलाफ?
नहीं सर, नहीं, नहीं सर, नहीं, कोई असर नहीं हुआ, क्योंकि सबको उसकी सर जब लोगों को पता है कि उस इंसान के खिलाफ हम एक शब्द बोलेंगे तो हमको नौकरी से निकाल देंगे, तो कौन भी बोलेगा सर।
हाँ
लोगों को तो अपने बीवी बच्चे अपना पेट देखना है ना।
जी।
कोई मेरे साथ खड़ा नहीं था। लेकिन सर जब उसके टॉर्चर वो जहाँ से हम वापस आए वहाँ के बाद से जब उसके टॉर्चर बढ़ गए तो मैंने उसको एक बार तो मैंने उसको रिक्वेस्ट किया कि आप अपना ये सारी चीज़ें बंद करिए वरना मैं इंटरनल कमेटी में आपका कंप्लेन करूँगी।
उसके बाद फिर कहाँ क्या एक्शन लिया?
तो उसने जब मुझे बोला कि तुम जो करना है कर सकती हो, लेकिन मुझे डर नहीं लगता किसी का, क्योंकि मैं हैंडल करता हूँ।
हाँ।
तो मैं घर आई और मैंने सोचा और फिर भी मैंने एक लेटर लिखा और दूसरे दिन मैं ऑफिस गई और जैसे ही मैं ऑफिस गई मुझे सो कॉज नोटिस दे दिया गया।
ओके,
हाँ, सो कॉज नोटिस दे दिया गया। उस सो कॉज नोटिस को रिप्लाई करने के लिए उन्होंने 2 दिन का टाइम दिया और सो कॉज नोटिस देने के बाद में मैंने उनको रिप्लाई दिया, तो जैसा रिप्लाई मैंने दिया वैसे उन्होंने मुझे सस्पेंड कर दिया।
सस्पेंड किया, टर्मिनेट किया?
नहीं, सस्पेंड किया। शुरू में तो उन्होंने मुझे सस्पेंड किया एंड फिर उस सस्पेंशन का मैंने रिप्लाई दिया एंड और मेरे पास तो मौका नहीं मिला मेरे सर सारे लेटर को कि मैं सबमिट करूं
इसके तो why you don't go to police?
Sir, क्योंकि मुझे लगा था क्योंकि जैसे पुलिस कार्रवाई करती है वैसे ही पॉश वाले भी वैसे ही कार्रवाई करते हैं सर, उनकी इंक्वायरी भी वैसे ही रहते हैं।
Okay,
और पुलिस, मुझे जब पता है कि पुलिस को ये इजीली हैंडल कर सकता है तो पुलिस के पास जाने का वो बोल चुका था और मैंने देखा भी है सर।
हाँ, ये बात तो बोल चुका था।
मैं जब उसके नाम पे एफआईआर करी तो मैं लोकल पुलिस के पास नहीं गई, मैं लोकल पुलिस के पास नहीं गई क्योंकि वो सब के सब इन्फ्लुएंस्ड हैं।
अच्छा, आप गए बाद में पुलिस में एफआईआर की आपने?
पुलिस वाले तो मेरा सुनते ही नहीं। तो मैं विशाखापट्टनम के SP को मैं गई सर, मेरा लेटर देने के लिए।
ओके,
खैर वो बात की बात है, लेकिन जब मैंने इंटरनल कमेटी के लिए लेटर बनाया था, वो मैंने जिस दिन मुझे वो सस्पेंशन ऑर्डर दिए उसी टाइम में मैंने दे दिया। तो उन्होंने मुझे बोला कि तुम सस्पेंस होने के बाद में क्यों दी, पहले क्यों नहीं दिए? तो मैंने कहा कि मैडम मेरी गलती बस ये हो गई थी कि मैंने उसको हिंट दे दिया कि मैं आप या तो सुधर जाइए या फिर मैं कंप्लेन करूंगी। तो कंप्लेन करने से पहले वो मुझे सस्पेंड कर दिया। तो उन्होंने मेरा लेटर स्वीकार किया और उन्होंने इंक्वायरी बैठा दी। और सर इंक्वायरी उनको पता था कि यहाँ पे गलत चीज़ें हो रही है। और मैंने बहुत बार, मतलब 2-3 साल पहले या 2 साल,
आफ्टर इंक्वायरी कंपनी ने कोई उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया क्या?
नहीं सर, कोई एक्शन नहीं लिया। आफ्टर इंक्वायरी तो खैर हुई ही नहीं, लेकिन जेल से वापस आने के बाद तो वो जो जनरल मैनेजर था वो तो
आपके एफआईआर के बाद उसको जेल जाना पड़ा, जो आपने कमिश्नर वहां जो SP को जो कंप्लेंट किया।
10 दिन तक रहा वो जेल में, और 10 दिन बाद वो बेल से बाहर आ गया।
ओके,
और जैसे वो बेल से बाहर आया मेरे एट्रोसिटीज डिलीट करवा दिए और मुझे ये थ्रेटनिंग कॉल भी दिया गया कि जैसे एट्रोसिटी डिलीट करवाए हैं वैसे 376 भी डिलीट करवा देंगे। और जो जो भी वहाँ पे जो जगह।
अभी आपका केस किस लेवल पर है ये?
सर अभी केस किस लेवल पे है मैं खुद नहीं जानती सर।
आपने कुछ आगे उसको प्रोसेस नहीं किया, पता नहीं कर रहे हैं।
मैं क्या प्रोसेस करूंगी सर, मैं तो, मेरे पास वो राइट्स नहीं ना प्रोसेस करने का। मुझे बोला गया था जो चीज़ लाने के लिए, मैंने वो सारे प्रोड्यूस कर दिए कोर्ट में। अब उनका काम है कि वो जल्दी से जल्दी प्रोसीड करें।
इसके अलावा एक डिपार्टमेंट है SC ST commission, वहां पर आप क्यों नहीं गई? क्योंकि वहां पर हमारे SC समाज के लोगों को वो जस्टिस दिलाने के लिए फाइट करते हैं, एक इंक्वायरी भी बैठाते हैं, और जो जो लोग उसमें इन्वॉल्व होते हैं, जिनको जस्टिस डिलीवर करना, लाइक DM है, SSP है, वो सबको कॉल करते हैं, बुलाते हैं आपके सामने, फेस टू फेस आपके सामने सारी घटना को सुनते हैं। जो चेयरमैन है यहाँ पर, वहां आप गए?
सर 2018 में जैसे मैंने उसके नाम पे कंप्लेन किया, सेम टाइम मैंने national commission for schedule caste को भी मैंने लेटर लिखा सर। और national commission for schedule caste को नहीं जाने कितने लोगों को मैंने लेटर भेजा कि मेरे साथ गलत हुआ है। और नेशनल कमीशन से फिर मुझे हियरिंग का डेट भी आया और मैं हैदराबाद भी गई। और हैदराबाद,
नहीं, SC कमीशन में आपने आप डायरेक्ट तो SC कमीशन कोई एक्शन लेता नहीं है, तो आपने कंप्लेंट किया होगा ना।
जी हाँ,
वो SC कमीशन फर्स्ट जो कंप्लेंट किया आपने वो दिल्ली किया गया या हैदराबाद? हैदराबाद किया गया, ओके।
हैदराबाद करी सर, लेकिन वहाँ के डायरेक्टर, वहाँ के स्टाफ, किसी ने कोई साथ नहीं दिया, कोई जस्टिस नहीं किया।
फिर आप दिल्ली वाले SC कमीशन गए या उन्होंने रिकमेंड किया?
उन्होंने ट्रांसफर कर दिया मेरा केस दिल्ली में।
अच्छा, दिल्ली के ट्रांसफर कर दिया, ओके।
दिल्ली के national commission for schedule caste में उन्होंने मेरा केस ट्रांसफ़र कर दिया। और यहाँ पर भी मैं कम से कम 2-3 साल आई हियरिंग के लिए, और वो हियरिंग भी तभी होता था जब मैं उनको कॉल करके रिक्वेस्ट करती थी कि मेरा हियरिंग डालिए, मेरा हियरिंग डालिए, मुझे न्याय दिलाइए। लेकिन सर वहाँ पे तो मुझे बिल्कुल भी न्याय नहीं मिला, ना वो कोई मेरी बात सुने। वो मुझे बोलते थे कि तुम्हें हम जस्टिस दिलाएंगे, मतलब उनका एक्शन रहता था, मतलब जैसे वो एक्टिंग करते थे कि हाँ इस लड़की, ये दलित लड़की है, इसके साथ जरूर हम न्याय करेंगे।
जी हाँ,
लेकिन जैसे मैं ऑफिस से बाहर आती थी वो भूल जाते थे।
ऐसा रहा पूरा एक्सपीरियंस।
जी हाँ।
एनीवे साथियों, आपने पूरी जो इनके साथ जो जघन्य घटना हुई है, बहुत ही शर्मनाक है कि मतलब मैं तो इन्हीं केसेस पे ज्यादा उठाता हूं और काम करता हूं तो रूह कांपने लगती है, आंसू रोकना मुश्किल हो जाता है मुझे ये सब बयां करते हुए। आज हमारे स्टूडियो पहुंची हैं, हमसे जितना भी मदद हो पाएगी हम अपने सामाजिक एक्टिविस्टों के पास भी जाएंगे, उनसे भी कहेंगे इनको सपोर्ट करें। अभी बाकी जो 2-3 रास्ते हैं उन पर भी हमने सजेशन दिया उनको कि आप एजिटेशन पे बैठ जाइए, जंतर मंतर हंगर स्ट्राइक पे बैठ जाइए, क्योंकि वहां पर आवाज आपकी, क्योंकि जंतर मंतर एक इस तरह की चीजों को उठाने के लिए गवर्नमेंट का ऑथराइज प्लेटफॉर्म है, वो जगह वहां बैठेंगी तो पूरा नेशनल मीडिया को भी हम समझते हैं कि उन लोगों तक बात जाएगी, क्योंकि वहां पर सारे नेशनल चैनल्स के भी लोग इंटरव्यू करते रहते हैं इस तरह के मुद्दों पर, जो भी लोग वहां एजिटेशन पे बैठे होते हैं। एजिटेशन का उनको तरीका नहीं मालूम था, आज हमने गाइड कर दिया है उनको कि इस इस तरह से आपको एजिटेशन पे जाना है, और उनको सजेस्ट किया है कि एससी अभी वो जो हियरिंग उनकी हुई, जिसका डिस्कशन चलता रहा, जो हमने ऑफ कैमरा भी डिस्कशन किया, वो एक मेंबर के साथ होता रहा, वो चेयरमैन तक पहुंच ही नहीं पाई। अब यहाँ कहीं ना कहीं कुछ एक पेच हो सकता है कि उनको नॉलेज ना हो कि मुझे चेयरमैन तक किस तरह से पहुंचना है, ये सब एफर्ट लगा करके वहां तक पहुंचती तो मैं समझता हूँ कि चेयरमैन जो भी रहता है, क्योंकि ये किसी SC commission किसी पार्टी का नहीं है, ये संवैधानिक बॉडी है। अगर आप अच्छे से वहाँ, मैंने कई केस वहाँ प्रेजेंटेशन दिया है और जिन पर काफी पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिला है हमेशा, तो I think कुछ इसमें कहीं ना कहीं मिसकम्युनिकेशन भी मुझे थोड़ा सा दिखा। तो आज हमने उनको ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। हम अपने जितना भी BAHUJAN मीडिया है उनको स्टूडियो में बुला करके या उसको पूरे देश में इस घटना को पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और कोर्ट का रास्ता भी उनको अभी नहीं मालूम है कि कोर्ट में अब क्या प्रोसीडिंग चल रही है, क्योंकि वो नौकरी छूट गई है, बेरोजगार भी हैं, उनके पास अभी कुछ अपना खर्चा चलाने के लिए भी मैं समझता हूँ दिक्कत है। तो जो आप इतने बड़े लेवल पर बड़े बड़े आंदोलन, जैसे मूर्ति का आंदोलन मैंने देखा, बड़ा लोग सपोर्ट करते हैं, आर्थिक सहयोग भी करते हैं, या सुप्रीम कोर्ट का आरक्षण का डिसीजन है उस पर भी हमारा BAHUJAN समाज बड़े आंदोलन के लिए एक पैसा आर्थिक सहयोग भी करता है, लोग भी इकट्ठा होते हैं हजारों की संख्या में। जब मैं इस तरह के केस देखता हूं तो यहाँ पर थोड़ा सा तकलीफ होती है। तो हमारा मकसद उनका इंटरव्यू करने का यही है कि ज्यादा से ज्यादा जितने भी BAHUJAN समाज के लोग हैं या वो संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, या सोशल एक्टिविस्ट हैं, लॉयर हैं, वो इन युवती के साथ उनको खड़े होकर के हम साथ देने की बहुत सख्त जरूरत है। और हमसे जितना हो सकता है हम तो उसके लिए उनको हाँ कर दिए हैं, सजेशन कर दिए, सजेशन दे दिए हैं और उस पर हम भी काम करेंगे। और पुनः अपील करता हूं कि इन युवती के साथ आप ज्यादा से ज्यादा लोग निकल के आए, ताकि हम और इस घटना को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप शेयर सब्सक्राइब करें चैनल को भी और पहुंचाएं लोगों तक, ताकि लोग इस युवती को न्याय दिलाने के लिए बड़ी तादाद में आगे आए और सरकार को और कोर्ट को झुकना पड़े ताकि इनको न्याय मिल सके। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you sir.
और हम कोशिश करेंगे कि आपको जितना भी हमसे सपोर्ट होगा Definitely आपको Bahujan Dastak news channel से मिलेगा।
Ji sir. Ji sir.
धन्यवाद।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
BAHUJAN दस्तक को शेयर देखना JAIBHIM, जय संविधान।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
धन्यवाद।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप BAHUJAN समाज में बाबा साहेब AMBEDKAR और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या 31695768651, IFSC code SBIN0060336, bank Bharatiya State Bank. आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
JAIBHIM JAIBHIM.
मैं गौतम रत्ना आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. और अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा A to Z एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 9810085714 और 8510005714। हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं gautamfilmsproduction@gmail.com पर। धन्यवाद।